Hello guys, welcome back. तो हमने पिछली वीडियोस में देखा था कि रिट्स क्या होती हैं, जो फंडामेंटल राइट्स हैं उनको प्रोटेक्ट करना भी तो एक फंडामेंटल राइट है ना, इसीलिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन में रिट्स का प्रावधान है। इसीलिए हमारे कॉन्स्टिट्यूशन को ये जो रिट्स हैं इसको heart and soul of constitution बोला था बी आर अंबेडकर जी ने। Today we start our first video with habeas corpus. Okay, so first जो रिट है जो कि क्या है, हेबस कॉर्पस। अब हम पहले एग्जांपल से ना समझ लेते हैं कि हेबस कॉर्पस है क्या, ठीक है। सबसे पहले ना हेबस कॉर्पस का मतलब होता है टू ब्रिंग द बॉडी, ठीक है। लैटिन में इसका मतलब होता है कि बॉडी को लेके आओ। अब ये बॉडी कौन सी है, फॉर एग्जाम्पल मैंने यहाँ पर दिखाया है रामू है, ठीक है। रामू को पुलिस ने अरेस्ट करके रख दिया हुआ है और ना वो जज के सामने पेश कर रही है, ठीक है। तो क्या होगा, अब उसके जो फैमिली मेम्बर्स हैं वो कोर्ट पे जाएँगे और कोर्ट में कहेंगे कि हमें जो है हमारे बंदे को ऐसे अरेस्ट करके रख लिया हुआ, तो हम एक रिट फाइल करना चाहते हैं, किसके अगेंस्ट, पुलिस के अगेंस्ट में, क्योंकि पुलिस ने अनलॉफुली हमारा जो भी बेटा है उसको अरेस्ट करके रख दिया हुआ है। तो फिर कोर्ट पुलिस को पुलिस को ये आदेश देगी थ्रू हेबस कॉर्पस कि भाई उस बॉडी को लेके आओ, उस बंदे को लेके आओ जिसको आप कह रहे हो कि उसने क्राइम किया है, फिर मैं देखूँगा कि क्या इस बंदे ने सही किया या गलत किया, क्योंकि ये तो कोर्ट का काम है ना। तो इस केस में जो है कोर्ट हेबस कॉर्पस का रिट फाइल करेगा, ठीक है। अब इस रिट के थ्रू कोर्ट ने जैसे पुलिस की मनमानी को रोका, मे भी हो सकता है कि शामू की लड़ाई रामू के साथ है, ठीक है, और शामू के पास बड़े पैसे हैं तो शामू ने पुलिस को दे दिया है, ठीक है, और और कहा है कि रामू को जो है अरेस्ट करके रखो, ठीक है। तो अब पुलिस ने भी अरेस्ट करके रखा हुआ है, तो अब उसके फैमिली मेम्बर्स जाके कोर्ट में ये बोलेंगे कि प्लीज़ हमें रिट एक जारी करनी है। तो फिर कोर्ट जो है पुलिस को ऑर्डर देगा कि प्लीज़ उसको लेके आओ रामू को और मुझे बताओ किस बेसिस पे आपने उसे अरेस्ट किया है और विद इन ट्वेंटी फोर आवर्स उसको मेरे सामने पेश करो, ठीक है। तो इस तरह से पुलिस जो है, इस तरह से जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन है वो हमारे फंडामेंटल राइट्स, इस केस में क्या है, राइट टू फ्रीडम को क्या करता है, प्रोटेक्ट करता है। तो रिट का सिंपल सा मीनिंग क्या है, a writ of habeas corpus is use to bring a prisoner or detainee before the court to determine if the detention is lawful or not. So thank you so much guys. आज हमने हेबस कॉर्पस देखा, नेक्स्ट वीडियो से हम बाकी की बची हुई रिट्स के बारे में देखेंगे। Thank you so much guys.